हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है कि piles एवं fissure जो है उसमें क्या डिफरेंस है? जब आप बहुत ही ज़्यादा लंबे समय तक वॉशरूम के अंदर एक ही पोजीशन में, यानी कि जो मल द्वार के पोजीशन में बैठे रहते हो, तो आपकी जो ब्लड वेसल्स रहते हैं उस पर दबाव आता है, तो जो ब्लड वेसल्स है उसमें सूजन आ जाती है, उसको कहते हैं piles. On the other hand जो आपकी मल द्वार की जो त्वचा रहती है, गुदा मार्ग, वहां पे जो स्किन है वो फट जाती है या रप्चर हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में उसको कहते हैं फिशर्स। आज हम बात करने वाले एक बेहतरीन क्रीम के बारे में जिसको आप भली भांति जानते हो। आज हम बात करने वाले हैं हिमालय pilex forte ointment के बारे में जो इस्तेमाल होती है फिशर्स piles के लिए। आज हम जानेंगे हिमालय pilex forte जो ऑइंटमेंट है उसको फायदे क्या है, साथ ही साथ उसको कैसे सही तरीके से सही ढंग से अप्लाई करना है ये जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। साथ ही साथ हिमालय pilex forte ointment जो है उसका क्या साइड इफेक्ट है, उसके साथ ही साथ हिमालय pilex forte ointment के आपके कुछ बेहतरीन सवाल। एक सर्वे के मुताबिक इंडिया में जो टोटल पॉपुलेशन है उसमें से करीब 11% जो लोग हैं वो piles की बीमारी से जूझ रहे हैं। ये बहुत ही ज्यादा टेंशन वाली बात है और साथ ही साथ ये अर्बन एरिया में बहुत ही ज्यादा उसका परसेंटेज है और ये मैन एंड वुमन में बहुत ही ज्यादा कॉमन पाया जाता है। और साथ ही साथ जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे ये उसका जो रिस्क है piles का वो भी बढ़ता रहता है। ये क्या वेस्टर्न टॉयलेट की वजह से हो रहा है? सोचिए और piles का जो इलाज है उसको तुरंत ही अपनाइए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel your pharma friend में। मैं हूं आपका दोस्त devansh solanki। So let's learn the new things. Himalaya Pilex Forte ointment में काफी सारे आयुर्वेदिक घटक मिलाए गए हैं, जिसमें है भृंगराज, निर्गुंडी, यशद भस्म, लजालू, झेंडू। अब हम जानते हैं हिमालय pilex forte जो ऑइंटमेंट है उसके फायदे के बारे में। जैसा कि हमने शुरुआत में बात की कि हिमालय pilex forte ointment जो है वो पर्टिकुलरली piles के लिए इस्तेमाल होती है। साथ ही साथ piles के दौरान जब आपको इन्फ्लामेशन हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा bleeding होती है, तो उसमें भी ये बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देती है। साथ ही साथ हिमालय pilex forte ointment जो है वो फिशर्स यानी कि जहाँ पे आपकी गुदा मार्ग के बाहर जो स्किन है वो फट गई है या रप्चर हो गई है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप जो है pilex forte ointment का इस्तेमाल कर सकते हो। क्या आपको बवासीर यानी कि piles की बीमारी है, क्या आपको फिशर्स की बीमारी है, तो आप हिमालय पाइलेक्स टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हो। हिमालय पाइलेक्स टैबलेट को आपने बहुत ही ज्यादा ढेर सारा प्यार दिया है। अगर आपने अभी भी हिमालय पाइलेक्स टैबलेट का वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पे जाइए और वहां पे जाके आप हिमालय पाइलेक्स टैबलेट के बारे में संपूर्ण जानकारी पा सकते हो। हिमालय pilex forte ointment में कोई भी साइड इफेक्ट देखे नहीं गए हैं, ऐसा हिमालय कंपनी दावा करती है। जी हाँ दोस्तों, ये एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन है। लेकिन अगर आप हिमालय pilex forte ointment का इस्तेमाल करते हो फिशर्स पे या piles पे, तो कभी-कभी जहां पे आपने क्रीम को इस्तेमाल किया है तो वहां पे ज़्यादा bleeding भी हो सकती है, आपको इरिटेशन होता है और कभी-कभी जलन भी होती है। अगर आपको इनमें से कोई भी Side इफेक्ट महसूस होता है, ये पर्सन टू पर्सन डिफर करते हैं, तो आप तुरंत ही अपने डॉक्टर को कंसल्ट कर सकते हो। 97% ऑफ पीपल जो है वो मेरी चैनल को देखते हैं, यानी कि your pharma friend चैनल को देखते हैं, लेकिन फिर भी सब्सक्राइब नहीं करते हैं। अरे यार, लाल वाला बटन है, बहुत ही ज्यादा फ्री है, यहाँ पे सब्सक्राइब करने से क्या होता है, कुछ नहीं होता है, सिर्फ आपको नोटिफिकेशन मिलता है कि अगर हम कभी आपके वो इंफॉर्मेटिव वीडियोस जो हम पब्लिश करते हैं वो आपको तुरंत ही पता चल जाए। और ऐसी बेहतरीन जानकारी आज के दिन कौन पाना नहीं चाहेगा, तो तुरंत ही लाल बटन पे जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में दिए हुए ज्वाइन बटन को भी आप क्लिक कर सकते हो। वहां पे हम फार्मा दोस्त, यानी कि आप your pharma friend चैनल के फार्मा दोस्त बन सकते, यानी कि मेंबर बन सकते हो। अब हम जानते हैं Himalaya Pilex Forte Ointment का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, यानी कि उसको कैसे सही तरीके से अप्लाई करना है, ये स्किप मत करना। देखिए, अगर आपको piles एवं फिशर्स की बीमारी है तो लेटरिन जाने के बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही करनी है कि आपको एक थोड़ा सा गर्म पानी करना है बड़े पाम में और उसके बाद आपको वहां पे सिट्स बात करना है। इसकी वजह से जो फिशर्स एवं piles है वो थोड़े से नरम हो जाते हैं। उसके बाद तीन स्टेप्स है, उसके बाद ही आप pilex forte ointment का अलग-अलग तरीके से जो आपको पसंद है उसी तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो। जिसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट है pilex forte ointment में दिया गया एनाल एप्लीकेटर, जहां पे आपको pilex forte ointment को पी साइज यानी कि बहुत ही ज्यादा छोटे अमाउंट में उसको रख देना है और बाद में जहां पे गुदा मार्ग है वहां पे आपको धीरे से उसको अप्लाई करना है और बाहर की Side एक्सटर्नल एवं इंटरनल जो हेमरॉइड्स एवं फिशर्स एवं piles है उस पे आपको लगाना है और आपको थोड़ा सा बर्निंग सेंसेशन होगा, लेकिन आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद दूसरा जो है मतलब स्टेप है वो है फिंगर। अगर आपको वो एनाल एप्लीकेटर जो है उसका बहुत ही ज्यादा itching महसूस होती है तो आप अपनी फिंगर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, जहां पे आपको हैंड ग्लव्स को पहन लेना है। उसके बाद ही आपको पी साइज जो अमाउंट है pilex forte ointment का उसको अपने उंगली पे रखना है। उसके बाद आपको जो गुदा मार्ग है वहां पे आपको अच्छी तरीके से उसको डालना है और उसके बाद ही दो से तीन सेंटीमीटर जो ट्यूब की क्रीम है वो अंदर जाए, वो बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। तीसरा स्टेप है एनाल डायलेटर। ये काफी सारी मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से मिल जाएगा। एनल डायलेटर भी ऐसा प्लास्टिक का रहता है आपकी उंगली जैसा, वहां पे आपको क्रीम को रख देना है। उसके बाद एनल डायलेटर को आपको गुदा मार्ग में रखना है और इंटरनल fissure एवं आउटर fissure जो है वहां पे आप धीरे धीरे हल्के हाथों से अप्लाई करते हो तो वो उस जो क्रीम है वहां पे मौजूद हो जाती है और धीरे धीरे वो हीलिंग भी हो जाती है। क्या आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या है, क्या आपको यौन संबंधित कोई समस्या है, तो आप हिमालय गोक्षुरा टैबलेट का सेवन कर सकते हो, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, वो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देता है। उसकी लिंक मैंने आई बटन में डाल दी है, तो आप वहां पे जाइए और हिमालय गोक्षुरा टैबलेट के बारे में संपूर्ण जानकारी पा सकते हो। Pilex forte ointment जो है वो आपको मिनिमम दिन में दो से तीन बार इस्तेमाल करना है और साथ ही साथ एक हफ्ते से लगातार तीन हफ्ते तक, यानी कि मिनिमम 21 दिन तक आपको इसको इस्तेमाल करना है तो ही आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलता है। अगर आपको pilex forte ointment लगाते वक्त बहुत ही ज्यादा पेन होता है तो आप लिग्नोकेन जेल पहले इस्तेमाल कर सकते हो। इसकी वजह से वहां का जो एरिया है वो आप अनकॉन्शियस हो जाता है। ऐसी कंडीशन में आप pilex forte ointment इस्तेमाल करते हो तो आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि pilex forte ointment का जो एप्लीकेटर रहता है उसको आप अच्छी तरीके से वॉश करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है लिक्विड से, तो ही आपको आगे जाके नेक्स्ट टाइम आप इस्तेमाल कर सकते हो। और ये ट्यूब को आपको फ्रिज में नहीं रखना है, आप नॉर्मल टेम्परेचर पे ये ट्यूब को रख सकते हो। अब हम जानते हैं Himalaya Pilex Forte जो ऑइंटमेंट है उसके कुछ आपके सवाल, जिसमें पहला क्वेश्चन है Himalaya Pilex Forte ointment कौन से इस काम में इस्तेमाल होती है। देखिए Himalaya Pilex Forte ointment जो है इन्फ्लामेशन स्किन, साथ ही साथ bleeding को रोकने के लिए एवं जो क्रॉनिक पेन constipation में हो रहा है इसकी वजह से piles हो गए हैं गुदा मार्ग में, वहां पे इस्तेमाल होती है। दूसरा क्वेश्चन है Himalaya Pilex Forte ointment का कंज्यूम कर सकते हो। देखिए Himalaya Pilex Forte ointment आयुर्वेदिक है, लेकिन उसका कोई सेफ्टी एफिकेसी डेटा अवेलेबल नहीं है, क्या आप उसको कंज्यूम कर सकते हो? तो ये करने से पहले अपने डॉक्टर को एक बार कंसल्ट कीजिए। तो ये थी pilex forte ointment के बारे में संपूर्ण जानकारी। मैं आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जोर से लाइक कीजिए, वीडियो को अपने फ्रेंड्स एवं फैमिली मेंबर जो है उसके साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब टोटली फ्री है, उसका कोई भी चार्ज ना मैं लेता हूं ना यूट्यूब लेती है, तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और आगे जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब आपने किया हुआ है तो नेक्स्ट जो वीडियोज आएंगे वो आपको इजीली मिल जाएंगे। नमस्कार।